हमारे व्याख्याता भर्ती के लिए 5000 लोगों ने जनवरी के माह में परीक्षा दी थी। उस वक्त काफी नौजवानों का यह भी था कि ये भर्ती आगे किसके परीक्षा, लेकिन डेढ़ साल से ये भर्ती आगे खिसक रही थी। विद्यालयों में हमारे बच्चों को पढ़ाने के लिए व्याख्याताओं की आवश्यकता थी और जो लोग तैयारी कर रहे थे डेढ़ डेढ़ दो दो साल से, उनकी ये उम्मीदें थी कि हमें व्याख्याता भर्ती की परीक्षा जल्दी हो और परिणाम देकर के हमें नौकरी दी जाए। मैं बताना चाहूंगा इस फेसबुक live के माध्यम से उन तमाम व्याख्याताओं को जो सफल हो रहे हैं, कल से माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने जो रिजल्ट जारी किया है, करने जा रही है, एक दिन छोड़ के एक दिन छोड़ के सभी विषयों का rpsc जो रिजल्ट जारी करेगी, उन सफल अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं हैं। जो इस परीक्षा में सफल नहीं हो सके उनके लिए भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने 3000 पदों की शीघ्र परीक्षा कराने की सितंबर या जो भी संभव होगा, इस कोरोना के कारण से थोड़ा व्यवधान आया है, <clears throat> लेकिन जल्दी से जल्दी हम लोग उन लोगों के लिए दोबारा व्याख्याता बनने के द्वार खोलेंगे। अभी जो ये रिजल्ट है वो एक दिन छोड़ के एक दिन या दो दिन छोड़ के एक दिन सभी विषयों का आएगा। मैं समझता हूं जून के लास्ट महीने में या जुलाई के फर्स्ट वीक तक जबकि इन सब का रिजल्ट आ जाएगा। तत्काल बाद में हमने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के निदेशक को यह निर्देशित कर दिया गया है कि काउंसलिंग के माध्यम से जो डॉक्यूमेंट उनके चेक करने हैं उसकी प्रक्रिया शीघ्र की जाए और शीघ्र करने के बाद में जल्दी से जल्दी हम गाइडलाइन के आधार पर काउंसलिंग करा करके उनको विद्यालयों में भेजने का काम करेंगे, जिससे उन्होंने जो मेहनत की है उसका फल उनको मिलेगा और हमारे सरकारी विद्यालयों में हमें व्याख्याता पढ़ाने के लिए विषय का व्याख्याता मिलेगा। मैं समझता हूं अब जो ये बार-बार वेटिंग, रिशफल, rpsc से पहले जितनी विज्ञप्ति है उतने पदों की लिस्ट आना, उसके बाद में दोबारा लिस्ट मंगाना, उसमें छह महीने का समय लग जाना और छह महीने के समय और डीओपी के हमारे सरकार के सर्कुलर के कारण से कि अगर छह महीना किसी भर्ती का हो गया तो उसके बाद में आप वेटिंग नहीं निकाल सकते। इससे निजात दिलाने के लिए आगे से माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के ऊपर rpsc ने यह फैसला लिया है कि जो भी वैकेंसी हम निकालेंगे, जो रिजल्ट निकालेंगे जिस वैकेंसी का, उस रिजल्ट में हम डेढ़ गुना अभ्यर्थी की लिस्ट एक साथ देंगे, जिससे ये वेटिंग निकालने वाली या दोबारा उनकी लिस्ट लेने वाली किसी तरीके का कोई व्यवधान नहीं और किसी तरह की दिक्कत नहीं आए। तो जो व्याख्याता की भर्ती निकल रही है, जिसका रिजल्ट अब आ रहा है, उसमें हर विषय के डेढ़ गुना विद्यार्थियों, जो अभ्यर्थी सफल हुए हैं, उनकी लिस्ट आएगी। इसलिए हमें दोबारा इनसे मंगाने की जरूरत नहीं है। जो भी रिसफल या वेटिंग की लिस्ट है उसी में से उठा करके हम लोग पूरा करेंगे। दूसरा, वरिष्ठ अध्यापक 2016 का मामला रीसफल का हाई कोर्ट के भी आदेश आ गए थे और सरकार ने यह फैसला ले लिया था कि हम सुप्रीम कोर्ट में अपील करेंगे, लेकिन मैंने निवेदन किया मेरे विभाग के अधिकारियों से और कमेटी से कि इसका पुनः परीक्षण कराया जाए और उसका पुनः दो चार दिन पहले परीक्षण हुआ। और मुझे बताते हुए बड़ी खुशी है कि वरिष्ठ अध्यापक 2016 का जो रीसफल का मैटर था उसमें सरकार ने यह निर्णय कर लिया है कि हम रीशफल करेंगे और रीशफल करने के बाद में तत्काल बाद में हम 2018 की जो वरिष्ठ अध्यापक जो भर्ती है उसके साथ-साथ उन सफल अभ्यर्थियों को भी हम लोग नियुक्ति देने की प्रक्रिया करेंगे। मैं समझता हूं जुलाई के माह में 2016 वरिष्ठ अध्यापक का रीशफल और 2018 जो वरिष्ठ अध्यापक में सब सफल अभ्यर्थी हैं उनकी नियुक्ति की कार्यवाही तेज गति से चलेगी और जुलाई में या जुलाई के तत्काल बाद में अगस्त के फर्स्ट सेकंड वीक तक हम 2016 का रीसफल और वरिष्ठ अध्यापक 2018 के तमाम जो अभ्यर्थी सफल हुए हैं उनकी नियुक्ति का काम सरकार करेगी। प्रधानाध्यापक माध्यमिक शिक्षा की जो भर्ती है उसमें जो डिफेंस पर्सन जो कुछ हैं या 100 कुछ की जो रह गए हैं उसका माननीय उच्च न्यायालय में प्रकरण है। सरकार ने चिट्ठी लिख दी है एजी को, डबल एजी को, और हमारे एक नोडल ऑफिसर अलग से लगा दिया।